तो क्या कुछ कह गए हैं गोल मोल करके, कोई समझ ना उनको आई है और ना सो कॉल्ड पहाड़ियों को आई है, ना गुजरों को समझ आई है। गुजरों को इतना समझ, हाँ, जो मेरे जहन में है वो इतना है कि अगर होम मिनिस्टर साहब ने कहा कि एक फ़ीसद भी उसमें से नहीं काटा जाएगा और इनको अलग से दिया जाएगा, एक फ़ीसद ना काटने की ये बात है कि शेड्यूल ट्राइब में उनको दाखिल नहीं किया जाएगा, ओबीसी या दूसरे किसी तरीके से या पीएसपी की कोई यानी शरह बढ़ाकर उन्हें दिया जा सकती है कोई रिजर्वेशन मुलाजमतों में या दीगर। जहाँ तक पॉलिटिकल रिजर्वेशन का सवाल है, फिर पॉलिटिकल रिजर्वेशन उसमें नहीं आएगी। ये एक बड़ी, अगर शेड्यूल ट्राइब में दाखिल नहीं करते हैं इनको तो उसमें हमें ऑब्जेक्शंस नहीं है, लेकिन बतौर वकील मैं ये ज़रूर कहूँगा कि अगर पीएसपी में बढ़ाई बढ़ाई जाती है तो वो गैर कानूनी होगी। मुझे इतना वो यानी दुख नहीं देगा कि अगर इनको शेड्यूल ट्राइब में दा, दाखिल किया जाए, लेकिन फिर भी वो गैर कानूनी होगी। हम उसको चैलेंज नहीं करेंगे, मैं नहीं करूँगा, मैं छोड़ दूँगा, लेकिन वो गैर कानूनी होगी।
अगर पीएसपी में बढ़ोतरी की जाए?
जी, वो भी गैर कानूनी है, क्योंकि पहाड़ी स्पीकिंग पीपल, स्पीकिंग मीन्स आप वो भाषा बोल रहे हैं, आप वो ज़ुबान बोल रहे हैं, तो ज़ुबान के आधार पे कोई भी रिजर्वेशन कहीं भी नहीं।
आप देख रहे हैं news sehar India और मैं हूं अरफाज़ अहमद डैंग। आज की खास मुलाकात में हमारे साथ मौजूद हैं Advocate Anwar Chowdhary साहब। सर, स्वागत है आपका news sehar India में।
शुक्रिया बहुत बहुत आपका।
अनवर साहब, ये जो गृह मंत्री अमित शाह जी की जो रैली हुई पीर पंजाल में, राजौरी में, क्या जो एक स्टेटमेंट उनके द्वारा दिया गया है, ना ही गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी का जो हक है या परसेंटेज है उसमें से एक परसेंट भी कम होगा और पहाड़ियों को भी उनका अधिकार मिलेगा।
जी।
हालांकि एसटी का कहीं पे जिक्र नहीं हुआ उसके बीच में।
जी, देखिए, इससे कबल भी आपने कई दफ़ा मेरा इंटरव्यू किया है और और भी बहुत से जर्नलिस्ट ने किया है, सहाफ़ियों ने किया है, तो उसमें भी मैं ये यही बात कहता था कि ये सभी पॉलिटिकल बातें होती हैं, सियासी बातें होती हैं, अंदर कानूनी जो दाव पेच हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इसके लिए किसी भी तरीके से जो ख़ुद को ये लोग पहाड़ी कहते हैं, पहाड़ी बना के ख़ुद को पेश करते हैं कि हमें शेड्यूल ट्राइब दिया जाए, तो मैं पहले से ही ये बात वाज़ा कर चुका हूँ कि ये उसके लिए हकदार नहीं है। उस उस क्वालिफ़िकेशन बेसिक जो उसके लिए क्वालिफ रिक्वायरमेंट्स है, क्वालिफ़िकेशन है, वो ये आ, नहीं करते हैं, उनको पूरा नहीं करते। तो इसीलिए मैं ये कहता आया हूँ, बहुत ही अपबीट थी लोगों में अभी अमित शाह होम मिनिस्टर के यहाँ आने से कि हमें शेड्यूल ट्राइब देते गए, बड़ी बड़ी दूर से दुनिया चल के पैदल ये वो। देखो, सियासी लोगों ने अपने जलसा को, अपनी पब्लिक रैली को कामयाब करना होता है, कुछ भी कह के कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी रैली हुई, काफ़ी बड़ी रैली हुई, बड़ी खुशाइंद बात है कि इतनी तादाद में लोग उस रैली में आए, गुज्जर और जो ख़ुद को पहाड़ी कहते हैं वो भी, सभी ने मिल के ये रैली की, यहाँ भी और श्रीनगर में भी। तो एक बात जो उन्होंने सही मानों में यही कही है कि अभी बहुत लंबी प्रक्रिया है, यानी एक प्रोसीजर है लंबा, वो मुकम्मल होगा तो ज़रूर मिलेगा। लेकिन उन्होंने एक बात आपने ध्यान से सुनी होगी, उन्होंने कहा है जो गुज्जर बकरवाल को या दूसरे शेड्यूल ट्राइब को दिया गया है उसमें से एक परसेंट, एक प्रतिशत, एक फ़ीसद भी नहीं काटा जाएगा। एक बहुत बड़ी बात उन्होंने कह दी। अब देखिए, नौ सीटें रिजर्व तो वो कर चुके हैं शेड्यूल ट्राइब के लिए। अब अगर एक सीट भी उसमें से निकालते हैं तो एक एक प्रतिशत से ज़्यादा निकल गया। तो होम मिनिस्टर ने ये जो बात कही है कि उसमें से एक प्रतिशत भी नहीं आ, निकाला जाएगा, तो इसका मतलब है कि उन नौ सीटों पे अब क्या गुजर बकरवाल ही वो चुनाव लड़ेंगे? ये बात खुद मुझे भी नहीं पचती है, सच्ची जो बात कहें। पॉलिटिकल रिजर्वेशन के बारे में मैं इतना कोई अच्छा विचार नहीं रखता हूँ, क्योंकि हर किसी को हक है लड़ने का, हर अधिकार है लड़ने का, ये जमहूरियत है। तो अब इसका मतलब है कि उस पर अपनी ज़बान से होम मिनिस्टर ने एक रोक लगा दी है कि उसमें से एक भी सीट इन लोगों को नहीं दी जाएगी, ठीक है ना? तो फिर क्या यही चुनाव लड़ेंगे? दूसरी और बात है, उन्होंने कहा कि अभी जीडी शर्मा की रिपोर्ट जो है उसको, उसका अध्ययन किया जाएगा, उसका मुताला किया जाएगा, तो उसके बाद ही कोई फैसला लिया जाएगा। अभी जीडी शर्मा की रिपोर्ट जो है, मैं तो ये मांग करता हूँ कि वो जल्दी से जल्दी पब्लिक डोमेन में आनी चाहिए, सरेआम आनी चाहिए, लोगों के पढ़ने के लिए, लोगों के देखने के लिए और लोगों के उज़रात के लिए, ऑब्जेक्शंस के लिए वो सामने आनी चाहिए। और उसको चोरी छुपे भेज के या दूसरे जो कंसर्न कॉर्नर्स हैं उनमें भेज के कोई भी डिसीज़न नहीं लिया जा सकता। कोई भी कमीशन रिपोर्ट है वो पब्लिक डोमेन में आती है, उस पर ऑब्जेक्शंस होते हैं, उस पर ऑब्जेक्शन सीक किए जाते हैं और ऑब्जेक्शन दायर किए जाते हैं, उस पर बहस होती है फिर। तो अभी तक तो वो रिपोर्ट भी नहीं सामने आई, तो क्या कुछ कह गए हैं गोल मोल करके, कोई समझ ना उनको आई है और ना सो कॉल्ड पहाड़ियों को आई है, ना गुजरों को समझ आई है। गुजरों को इतना समझ, हाँ, जो मेरे जहन में है वो इतना है कि अगर होम मिनिस्टर साहब ने कहा कि एक फ़ीसद भी उसमें से नहीं काटा जाएगा और इनको अलग से दिया जाएगा, एक फ़ीसद ना काटने की ये बात है कि शेड्यूल ट्राइब में उनको दाखिल नहीं किया जाएगा, ओबीसी या दूसरे किसी तरीके से या पीएसपी की कोई यानी शरह बढ़ाकर उन्हें दिया जा सकती है कोई रिजर्वेशन मुलाजमतों में या दीगर। जहाँ तक पॉलिटिकल रिजर्वेशन का सवाल है, फिर पॉलिटिकल रिजर्वेशन उसमें नहीं आएगी। ये एक बड़ी, यानी बहुत बड़ी बात है, जो एक बड़ा मुअम्मा बना हुआ है। इसे सुलझाने के लिए होम मिनिस्टर साहब को कुछ क्लियर बात कहनी चाहिए थी।
अनवर साहब, ये जो मिठाइयाँ बांटी जा रही हैं पहाड़ियों, पहाड़ी कबीले की तरफ से, खुशियाँ मनाई जा रही हैं, ये किस बात की?
देखो, ये तो अवाम की एक दिल आज़ारी होती है अगर मैं कहूँ कि अवाम को बेवकूफ़ बनाया जाता है। अवाम को यानी कोशिश करते हैं लीडर इस तरह से खुश करने की, और अगर कोई खुश होकर मिठाई बांटे अच्छी बात है, किसी का मुंह मीठा करवाना अच्छी बात है, चरागां करना, रोशनी करना अच्छी बात है, इससे तो हम नहीं रोक सकते। लेकिन किस लिए है वो इनको खुद सोचना है, इन लोगों को जो कर रहे हैं उनको ये खुद सोचना पड़ेगा कि हम क्यों कर रहे हैं। उन्हें ज़रा गहराई से सोचना पड़ेगा कि मिला क्या है, क्या दे गए हैं, क्या गुजरों को क्या ज़्यादा दे गए हैं और उन्हें क्या गुजरों के बराबर दे गए हैं। इस चीज़ पे इनको ध्यान करके सोचना है कि क्यों चरागां करना है, क्यों डांस करना है, क्यों पगड़ियाँ बांध के नाच गाना करना है।
तो ये जो रैली हुई है इसका फ़ायदा किसको हुआ, गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी को या पहाड़ी कबीले को?
जी, देखिए, इसका फ़ायदा मैं नहीं समझता किसी को, फ़ायदा एक भारतीय जनता पार्टी को हुआ है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी पूरे मुल्क के अंदर, और एक और फ़ायदा इसमें बड़ी खुश आइंद बात है, वो मुझे अच्छी लगी। अच्छी ये लगी कि बाहर जो बाहर के हमारे दुश्मन मुल्क हैं वो कहते हैं कि कश्मीर के अंदर जो है सिचुएशन, सूरत हाल ठीक नहीं है, और इतनी बड़ी बड़ी रैली अगर कश्मीर के अंदर हो रही है, पुंछ रजौरी के अंदर हो रही है, तो मेरा ख्याल है कि यूटी के लोगों ने ये एक बहुत बड़ी बात करके दिखाई है पूरे वर्ल्ड को, पूरे मुल्क को कि ऐसी कोई बात नहीं है, हम हिंदुस्तान के साथ हैं। ये अच्छी बात हुई है। बाकी और कोई फ़ायदा किसी कम्युनिटी को या कुछ वो होना ना होना, ये इर्रेलेवेंट है, ये इमेटीरियल है।
अनवर साहब, एक रिट भी आपके द्वारा की गई थी, उस रिट का क्या हुआ और किस बारे में थी?
रिट ये, हाँ, मैंने अपने वकील साहब के, शाह मोहम्मद साहब के ज़रिए एक रिट की थी कि ये जो पीएसपी पब पहाड़ी स्पीकिंग पीपल के नाम से जो रिजर्वेशन दी गई है चार फ़ीसद, चार परसेंट, मैं कहता हूँ कि वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में ये है और जो commission time to time constitute किए गए हैं उन्होंने ये होल्ड किया है कि किसी को भी ज़बान के आधार पर रिजर्वेशन नहीं दी जा सकती है। तो उसी पॉइंट को हमने यहाँ लिया था कि ये ज़बान के आधार में है, जैसे कि इसके नाम से ही ज़ाहिर है पहाड़ी स्पीकिंग पीपल, तो स्पीकिंग पीपल मीन ज़बान है, भाषा है। तो ये मेरी रिट थी कि इसको नहीं दिया जा सकता, ज़बान के आधार पर रिजर्वेशन नहीं दी जा सकती। तो कोर्ट ने कहा कि मेरी लोकस स्टैंडाई पे, यानी कि आपको क्या लोकस है ये रिट करने का, उस पर ये डिसमिस की है, लेकिन with liberty to file PIL, यानी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, जनहित याचिका दा, दायर आप कर सकते हैं, मुफाद आमा की रिट आप कर सकते हैं, इसकी परमिशन दी गई है। और उसको बड़ा उछाला गया कि मेरे ज़रिए की गई रिट जो है वो डिसमिस हो गई, लेकिन मैं कहता हूँ कि मुझे उसमें ये इजाज़त दी गई है कि आप पिल कर दो, पिल दायर कर दो, मुफाद आमा की रिट दायर कर दो।
कारण क्या था इसके पीछे का? अगर कोई फ़ायदा उठा रहा है इसका और पहाड़ी कबीला तो अब ये मांग कर रहा है कि उनको ST Status दे दिया जाए, आप उनके पीएसपी के पीछे पड़ गए।
नहीं, खुसूसन इनके पीछे नहीं। जब आइन एक चीज़ कहता है तो बतौर वकील, बतौर पब्लिक स्पिरिटेड पर्सन ये हमारा फ़र्ज़ बनता है कि जहाँ आइन की उल्लंघना हो, जहाँ उसकी वायलेशन हो, जहाँ उसकी खिलाफ वर्जी हो, तो हमने अदालत में उस चीज़ को चेक करना चाहिए। हर किसी का फ़र्ज़ है, मेरा ही नहीं। मैं तो बतौर वकील ये बात जानता हूँ कि ये गलत हो गया, क्योंकि कानून तो ये कहता है कि ज़ुबान के आधार पे आप रिजर्वेशन नहीं दे सकते, इसलिए मैंने ये रिट की थी, वरना किसी के ख़िलाफ़ हम नहीं हैं।
किसी के खिलाफ।
जी नहीं, बिल्कुल
तो अगर पहाड़ियों को ST Status दे दिया जाता है और जिस तरह से कहा भी जा रहा है ST Status पी करके कुछ पहाड़ी करके अगर उनको दे दिया जाता है, तो फिर भी आप कोर्ट में जाएंगे या फिर भी उसमें कुछ करेंगे?
नहीं। देखो, अगर शेड्यूल ट्राइब में दाखिल नहीं करते हैं इनको तो उसमें हमें ऑब्जेक्शंस नहीं है, लेकिन बतौर वकील मैं ये ज़रूर कहूँगा कि अगर पीएसपी में बढ़ाई बढ़ाई जाती है तो वो गैर कानूनी होगी। मुझे इतना वो यानी दुख नहीं देगा कि अगर इनको शेड्यूल ट्राइब में दा, दाखिल किया जाए, लेकिन फिर भी वो गैर कानूनी होगी। हम उसको चैलेंज नहीं करेंगे, मैं नहीं करूँगा, मैं छोड़ दूँगा, लेकिन वो गैर कानूनी होगी।
अगर पीएसपी में बढ़ोतरी की जाती
जी, वो भी गैर कानूनी है, क्योंकि पहाड़ी स्पीकिंग पीपल, स्पीकिंग मीन्स आप वो भाषा बोल रहे हैं, आप वो ज़ुबान बोल रहे हैं, तो ज़ुबान के आधार पे कोई भी रिजर्वेशन कहीं भी नहीं है।
इस सब में एक बात तो होगी ना कि गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी को कम से कम ये हो गया कि हमारा जो परसेंटेज है उसमें कटौती नहीं होगी, कम से कम ये तो एक तसल्ली हो गई है।
एक तसल्ली की बात भी है। देखिए, हम अपने राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए अगर कोशिशें करते हैं वो भी है, लेकिन एक जो आ, कानूनी जो आपका फ़र्ज़ है वो भी तो ये देखना है ना कि क्यों एक ही ज़ुबान, फिर आप भी डोगरी बोलते हैं, आप कश्मीरी बोलते हैं, आप कोई और ज़ुबान बोलते हैं, तो फिर आप भी कहेंगे कि ये हम ये ज़ुबान बोलते हैं, हमें भी इतने परसेंट दिया जाए, तो ये एक बड़ी गलत धारणा बन जाएगी। इसीलिए आइन ने कहा है कि किसी को भी भाषा के आधार पर नहीं दिया जा सकता।
क्या एक मैसेज रहेगा आम जनता के लिए?
आम जनता के लिए यही है कि एक तो आपने देखा होगा पिछले जब से ये अमित शाह साहब यहाँ आए तो एक वो जो टकराव की सिचुएशन बनी हुई थी वो ख़त्म हो गई है, है ना, वो ख़त्म हो गई है। आज तो पहाड़ी और गुजर आपस में काफ़ी दोस्ताना लग रहे हैं, चाहे वो सोशल मीडिया पे आप देखिए, पहले जिस तरह सोशल मीडिया पे एक दूसरे के ख़िलाफ़ बोल रहे थे, आज नहीं बोल रहे हैं, क्योंकि दोनों ने देखा कि हमें दोनों को कुछ ज़्यादा फ़ायदा तो इससे हुआ नहीं है, अलबत्ता कोई सियासी फ़ायदा उठा के चला गया है, तो अब दोनों ठंडे हो गए हैं कुछ हद तक।
क्या मैसेज रहेगा उनके लिए?
मैसेज ये है कि इसी तरह अपना भाईचारा बनाए रखो, कोई कुछ नहीं हो रहा है, कोई जो भी आइनी तौर पे मुमकिन होगा वो मिल जाएगा। और आइनी तौर पे जब कोई फ़ैसला हो जाता है, कानूनी तौर पे कोई फ़ैसला हो जाता है, सुप्रीम कोर्ट ने आपने देखा होगा कि राम मंदिर और बाबरी मस्जिद का बहुत बड़ा मसला था, लेकिन जब वो कानूनी तौर पे हो गया तो पूरे मुल्क में शांति रही, अमन रहा, कोई कुछ नहीं हुआ। तो इसी तरह कानून के दायरे में रहते हुए हम सबको आपसी भाईचारा बनाए रखना चाहिए और इसी तरह भाईचारा बना के आगे बढ़ना है।
चलिए, शुक्रिया हमारे से बातचीत करने के लिए।
शुक्रिया शुक्रिया।
तो ये थे हमारे साथ Advocate Anwar Chowdhary साहब। आपकी इस सब पे क्या राय है, आप भी अपनी राय जो है ज़रूर साझा कीजिएगा। इसी तरह की मज़ीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहें news news sehar India. मैं अरफाज़ मडांग, कैमरामैन शाहनवाज के साथ।